हम थे जिनके सहारे वो हुए ना हमारे। जी हाँ, कांग्रेस के दफ्तरों में हरियाणा में कुछ ऐसा ही सन्नाटा पसर गया है। कार्यकर्ता इधर उधर छिटक लिए हैं। दो घंटे पहले तक जहां रौनक के गुलजार थी, वहां हालात अभी बद से बदतर हो गए हैं। बड़ा सन्नाटा सा है और ये होता है, होता है। दूसरे खेमे में जश्न का माहौल होने लगा है क्योंकि रुझानों में हरियाणा में BJP को बहुमत मिलता दिख रहा है। प्रशांत जी, ये आपने क्या उलटफेर करवा दिया कुछ ही घंटों में?
आ, बिल्कुल, बहुत ज़्यादा एक तरीके से कहें हैरान अभी भी कर रहे हैं नंबर्स। हालांकि मैं अभी भी आ, जो कहूँगा कि तमाम जो सीट्स के मैं अभी जो रिजल्ट्स देख रहा था, कुछ ही ऐसे सीट्स हैं जिस पर मार्जिन आपको बहुत ज़्यादा दिखेगा, लेकिन कमोबेश जो है मार्जिन हज़ार, पंद्रह सौ, उससे भी कम कई सीट्स पर हैं। तो मुझे लगता है कि घंटे आधे घंटे का हमें और इंतज़ार करना पड़ेगा कुछ भी बहुत ज़्यादा स्पष्ट करने के। लेकिन जो गेम पलटा, बिल्कुल आप जो जो आप बात कह रहे हैं ना कि जिस तरीके से BJP आगे निकली है, ये बिल्कुल आप कहें कि बहुत ज़्यादा हैरान कर रहा है। अड़तालीस सीटों पर अगर एग्जैक्ट अगर बात करें अभी तो अड़तालीस सीटों पर BJP आगे है, कांग्रेस अभी भी छत्तीस सीटों पर है। और जो हम लगातार बातचीत कर रहे थे कि बस सिर्फ यही दो पार्टी दिख रही हैं इमरान जी, और बाकी जितनी जो किंग मेकर बनते थे और कह सकते थे कि बहुत उनका कैसे इन्फ्लुएंस रहता था हर बार जब सरकार बनती थी, इस बार ऐसा कुछ लग नहीं रहा। या तो BJP के पक्ष में है नजर आ रहा है या फिर कांग्रेस के पक्ष में, लेकिन मामला है वो बेहद कांटे का है और ये हरियाणा का चुनाव बहुत मजा देने वाला है इस बार।
जो किंग मेकर बनने की बात कर रहे थे वो छठवें नंबर पर संघर्ष कर रहे हैं। बड़ी बुरी स्थिति है राहुल जी, और चीज़ें ऐसी ही बदलती हैं और यही तो मज़ा है। लेकिन आप क्या लेकर आए हैं ख़ासतौर से इलेक्शन कमीशन और लाइव हिंदुस्तान की जो वेबसाइट है उसके हवाले से?
बिल्कुल बिल्कुल सही बात कर रहे हैं। देखिए, रुझान जिस तरह से कर रहे हैं, अभी इस चुनाव में जलेबी का ज़्यादा जिक्र हो रहा है और जलेबी की तरह ही रुझान का जो है वो टर्न ले रहा है। जिस तरह से जलेबी टर्न लेता है उस तरह से रुझान भी टर्न ले रहा है। कभी आप, कभी भी, कभी इधर कांग्रेस पे, कभी BJP पे, कभी मतलब घूम रहा है जैसे जलेबी घूम रही है। चलिए अब आप
नहीं नहीं, लेकिन आज आप सुबह से जलेबी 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 कर रहे हैं, मतलब इस कदर जलेबी आप, आप मतलब आज दोपहर तक जलेबी खा के ही मानेंगे चाहे किसी भी तरफ से।
बिल्कुल रिजल्ट के बाद बिल्कुल खा के ही मानेंगे। और इस जलेबी का जिक्र सबसे पहले वहाँ गोहना में हुआ था, जब राहुल गांधी गए थे वहाँ गोहना, वहाँ पे उन्होंने जलेबी खाई थी, मंच पे ही जलेबी खाई थी और उसका जिक्र भी किया था। चलिए आपको नंबर्स बताते हैं कितने क्या किस पार्टी को किससे मिल रहे हैं। मैं इलेक्शन कमीशन की साइट पे जा रहा हूँ। यहाँ देखिएगा BJP को अड़तालीस सीट मिलती हुई दिख रही है, अभी लीडिंग है अड़तालीस सीटों का। लेकिन ये अड़तालीस सीट में अंदर हम जब, जब जाते हैं बहुत ज़्यादा बहुमत से ज़्यादा ही है, लेकिन इसके अंदर हम अगर जाते हैं तो अड़तालीस सीट में जो अंतर दिख रहा है, वो जो मार्जिन है, आपको मैं मार्जिन दिखाना चाहता हूँ, वो मार्जिन मात्र देखिए कितने, नौ सौ दो, पाँच सौ बानवे, कहीं कहीं तो वो सत्तर, पचहत्तर, पच्चीस सीटों का मार्जिन है।
राहुल जी, ये तो बहुमत से भी आगे निकल गई। तो जो भी खेला होगा, जो भी खेल होगा वो यही होगा अभी।
जो भी बड़ा खेल दिखेगा सारा खेल यहीं पे दिखेगा और ये जल्द ही तस्वीर सारी साफ हो जाएंगी, लगभग एक दो घंटे में ही सारे क्लियर साफ हो जाएंगे।
बिल्कुल, थोड़ा सा और इंतजार। और संदीप जी ने इससे पहले जब हमने वीडियो बनाया था तो कहा था कि आज से अपना वादा रहा, हम मिलेंगे हर मोड़ पर। तो इस मोड़ पर आप जो है कह रहे थे कि आप जब हाजिर होंगे तो बहुत कुछ नया लेकर हाजिर होंगे, क्या नया लेकर आए हो?
नया ये है कि देखिए, जो भी नंबर्स आगे पीछे हो रहे हैं, राहुल ने जो बात कही उसी को थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूँ। एक सीट का एग्जाम्पल हम लेते हैं। जैसे देखिए, ये अंबाला कैंट की सीट है, यहाँ पे इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट के मुताबिक तीन राउंड अभी हुए हैं। इसमें जो इंडिपेंडेंट है चित्रा सरवारा, ये आगे चल रही है 1232 वोट से। अनिल विज साहब जो मुख्यमंत्री बनने का दावा कर रहे थे वो पीछे चल रहे हैं। हालांकि कांग्रेस के मज़े भी ले रहे हैं, वो कांग्रेस के जश्न पे ताने कस रहे हैं, लेकिन खुद अपनी सीट से पीछे चल रहे हैं। लेकिन आप ध्यान से देखिए, अभी 16 राउंड होने हैं, 16 में से महज तीन राउंड हुए हैं। तो जैसा राहुल ने कहा कि अभी ये जो आंकड़े हैं ये बहुत अल्टेंगे पलटेंगे। ये आंकड़े जैसे जैसे वोटों की गिनती आगे बढ़ेगी, चूंकि मार्जिन बहुत कम है, और जैसा हम पहले भी लाइव हिंदुस्तान अपने तमाम वीडियोस में अपने दर्शकों को ये बताता रहता था कि देखिए, जो जब भी कभी मल्टी कॉर्नर्ड अगर कॉन्टेस्ट है, अगर कोई तीसरा चौथा फैक्टर है, तो जो वोट कटवा होते हैं, छोटी मोटी पार्टियां, इंडिपेंडेंट्स बहुत सारे थे हरियाणा के चुनाव में, तो वो जिस तरीके से वोट काटते हैं या जो ये जो पूरा जो कॉन्टेस्ट होता है उसको उसको कई आयाम दे देते हैं, तो उसका ओवरऑल असर हमको फिर उस टैली में दिखता है। लेकिन मैं फिर कहूँगा कि ये अभी भी हम इसको शुरुआती रुझान ही माने, इसलिए क्योंकि किसी की लीड अभी तक एक एक आध दो सीटें छोड़ के किसी की लीड निर्णायक नहीं है, इतनी नहीं है कि आप ये कहते हैं कि भाई बस हो गया मामला सेटअप, ऐसी मेरे को एक या दो सीट छोड़ के कहीं नहीं लगा। तो अभी भी वोटों की गिनती जैसे जैसे आगे बढ़ेगी तो मामला अलट पलट होगा।
मतलब दोनों पार्टियों के लिए चुनाव फंस गया है, फंसा हुआ चुनाव है ना,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, चुनाव फंस गया है। जैसा शुरुआती एक डेढ़ घंटे में लग रहा था वैसा नहीं है, बल्कि इसके उलट। अब जरा सोचिए कि आ, क्या ये इसको कैसे शब्दों में कहूँ मैं कि जिस Jammu Kashmir के बारे में कहा जा रहा था कि वहाँ मामला फंस सकता है, वहाँ तो ऐसा लग रहा है कि कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस का गठबंधन एकदम स्पष्ट बहुमत लेते हुए आगे बढ़ रहा है। दूसरी तरफ हरियाणा के लिए कहा जा रहा था कि यहाँ तो एक तरफा मामला है, यहाँ मामला फंस रहा है। तो उलट पुलट स्थिति इस अंदाज में भी हो गई है। और जैसा मैंने जिक्र किया Jammu Kashmir का अगर आंकड़ा जो है इसको एक बार रिफ्रेश भी कर लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पे 40 सीटों पर नेशनल कॉन्फ्रेंस आ गए है, 8 सीटों पर कांग्रेस आ गए है, तो 48 सीटें यानी बहुमत का आंकड़ा ये लोग क्रॉस कर चुके हैं। BJP 27 पे है और पीडीपी की 5 और जो अन्य दल हैं इंडिपेंडेंट 7 सीटों पे आ गए हैं, जेपीसी 2 सीटों पर आ गए हैं। तो आप मान सकते हैं कि वहाँ पे कोई समस्या नहीं होने वाली। और चूंकि वहाँ वोटों की संख्या बहुत कम होती है, वहाँ पे जो वोट जो कुल जो वोट पड़ते हैं उनकी संख्या कम होती है, तो वहाँ गिनती ज़्यादा, बहुत ज़्यादा गुंजाइश नहीं है कि बहुत ज़्यादा राउंड्स वहाँ हों। वहाँ ऐसे बारह राउंड हो रहे हैं या तेरह राउंड हो रहे हैं, तो वहाँ की टैली अगर लगभग मोटा मोटी ऐसा लगता है इसी पे सेटल हो जाएगी।
यही बनी रहेगी। लेकिन हरियाणा में तो अभी अभी कई राउंड बाकी हैं और कांग्रेस ये दावा भी कर रही थी, मैं अभी देख रहा था कि हमारा चार परसेंट वोट ज्यादा है अभी इस वक्त इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट के मुताबिक। जी
ये ठीक कहा आपने, ये मैंने सोचा था कि दर्शकों को दिखाया जाएगा। ये देखिए, ये जो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे ही ये Vote Share भी ये लोग बताते रहते हैं। अब यहाँ देखिए, मैं कर सकता, ये कांग्रेस का Vote Share है चालीस दशमलव तीन नौ फीसदी, इधर BJP का है उनतालीस दशमलव शून्य दो फीसद यानी कि एक से डेढ़ फीसद वोटों का अंतर अभी भी है, जबकि BJP सीटों में आगे है। तो ये मामला इसी के हवाले से कांग्रेस के नेता कह रहे हैं कि जो मीम्स में देखते हैं ना, रुको ज़रा सब्र करो, तो ये रुको ज़रा सब्र करो वाला मामला है। तो रुकना भी होगा, सब्र भी करना होगा, थोड़ा और इंतजार करना होगा।
मतलब कांग्रेस ये अभी कहना चाह रही है कि हिम्मत अगर हो तो रास्ते भी निकल आते हैं और तेज़ हवाओं में भी चिराग जो है बच जाते हैं। तो बस यही हिम्मत कांग्रेस की इस वक्त है। और ये Vote Share जो बना हुआ है ज़्यादा कांग्रेस का, ये जो फंसे हुए हैं थोड़े थोड़े हज़ार पाँच सौ हज़ार छः सौ का है, इसमें कहीं ना कहीं कांग्रेस को आगे बढ़ा सकता है, कांग्रेस को बढ़त दिला सकता
बिल्कुल, जैसे राउंड दर राउंड गिनतियां जो है वो आगे बढ़ती जाएंगी तो कांग्रेस ये उम्मीद कर रही है कि मामला पलटेगा और ये जो छोटी मार्जिन वाली जो सीट्स हैं वो उसके खाते में जा सकती हैं, क्योंकि ओवरऑल कांग्रेस को ऐसा लगता है सेंटिमेंट उसके पक्ष में था, एक एंटी इनकम्बेंसी थी, तो हो सकता है कि कुछ अभी ईवीएम उस इलाके की खुली हो जहाँ पे BJP के वोट ज़्यादा रहे हों। लेकिन हाँ, अगर किसी सीट पे ऐसा हो कि कोई कैंडिडेट इतनी लीड ले ले कि उसको फिर पाटना मुश्किल हो जाए, क्योंकि जब वोटों की गिनती ऐसे ऐसे आगे बढ़ती है तो ऐसा थोड़ी कि सिर्फ आप ही के वोट बढ़ेंगे, अगले के भी बढ़ेंगे। तो अगर वो लीड इतनी हो जाती है, तीन चार सौ पाँच सौ हज़ार से ज़्यादा क्रॉस हो जाती है, तो फिर उसको पाटना मुश्किल होता है। लेकिन अभी कांग्रेस इसी उम्मीद पर टिकी हुई है कि अभी कहीं सोलह राउंड होने, कहीं अट्ठारह राउंड होने, कहीं बीस राउंड भी होने, तो अभी उम्मीद बरकरार है।
है। लेकिन अभी जो शुरुआती रुझान थे उसके बाद जो चीज़ें बदल रही हैं उसको देखकर ये नहीं लगता कि जैसी एंटी इनकम्बेंसी का दावा किया जा रहा था कांग्रेस की तरफ से, दीगर पार्टियों की तरफ से, हरियाणा में या विपक्ष की तरफ से, वैसी थी नहीं।
नहीं, ये कहना ठीक नहीं होगा, इसलिए कि 10 साल के राज के बाद एंटी इनकम्बेंसी तो थी और वो ग्राउंड पे नज़र भी आती थी, लेकिन जैसा मैंने आपको कहा कि देखिए, जब छोटा स्टेट होता है और विधानसभा का चुनाव होता है तो वहाँ पे इतने फैक्टर्स परत दर परत काम कर रहे होते हैं। हम बस ऐसे देखते हैं कि अच्छा एक तरफ BJP एक तरफ कांग्रेस, ऐसा चुनाव नहीं होता। उसमें बहुत सारे इंडिपेंडेंट्स होते हैं, उसमें जाति का फैक्टर काम करता है, उसमें बहुत तरह के फैक्टर्स होते हैं जो आ, कोई इंडिपेंडेंट अगर किसी को वोट नहीं मिला तो कोई इंडिपेंडेंट, अगर टिकट नहीं मिला तो कोई इंडिपेंडेंट खड़ा हो गया, या फिर इसमें दो धड़े तो दुष्यंत चौटाला और चंद्रशेखर की पार्टी का गठबंधन था, आईएनएलडी और बीएसपी का गठबंधन था, उन्होंने भी तमाम सीटों पे अपने उम्मीदवार उतारे थे, वो कितने वोट काट रहे हैं। तो ये तमाम फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, तो उससे हम एंटी इनकम्बेंसी को नहीं नकार सकते। एंटी इनकम्बेंसी तो थी और वो साफ तौर पे नज़र आ रही थी, या यूं कहें कि लोग बहुत वोकल थे उसको लेके, लेकिन कुल मिला के ये कि नंबर गेम में जो आगे निकल जाएगा सरकार वही बनाएगा। तो फिलहाल हमें इंतज़ार करना होगा। मुझे लगता है कि अगर अभी किसी सीट पे तीन राउंड की वोटों की गिनती हुई है तो हम मान के चलें कि कम से कम सात राउंड तक इंतज़ार करें, उसके बाद टैली थोड़ा सेटल होनी शुरू होगी।
लेकिन जो आप तीसरे दलों की बात कर रहे थे, कांग्रेस और BJP को छोड़ करके, उनका हश्र लगभग यही बना रहेगा।
मोटा मोटी वही, जैसे कि दुष्यंत चौटाला की सीट का जो अभी एक और वीडियो में हमारे दर्शक देखेंगे, उनकी सीट की हालत ये है कि दुष्यंत चौटाला छठवें नंबर पर हैं, मतलब है ही नहीं रेस में,
उनके ऊपर तीन एक उनके ऊपर तीन एक निर्दलीय हैं।
चलिए हैं तो वो तो लग रहा है उनकी जमानत जब्त हो जाएगी। तो आ, मुझे लग रहा है मोटा मोटी वही हाल होगा, लेकिन वो कितना डैमेज करेंगे कहीं कांग्रेस को तो कहीं बीजेपी को, उन जैसे जो तीसरे जो पक्ष हैं इस चुनाव में, ये देखना बहुत ही ये मायने खेज होगा।
बिल्कुल, थोड़ा और इंतज़ार, अगले मोड़ पे फिर आप मिलेंगे और और पुख्ता मुझे लगता है तब तक चीज़ें और बदलेंगी, सूरत हाल और साफ हो जाएगी, हटेगी धुंध, उजाला भी होगा, सूरज भी निकलेगा। ये हमारा न्यूज़ रूम देख लीजिए ज़रा, सब लोग बिल्कुल तन्मयता के साथ में लगे हुए हैं आप तक सटीक आंकड़े, सटीक खबरें पहुंचाने के लिए। लाइव हिंदुस्तान देश का भरोसेमंद डिजिटल प्लेटफॉर्म, जिसके ज़रिए हम कोशिश करते हैं कि आपको सबसे पहले सबसे सटीक और विश्वसनीय खबरें दिखाएं। तो बस थोड़ा सा इंतजार कीजिए, हम लौट रहे हैं विश्लेषण के साथ भी और आंकड़ों के साथ भी।